कल ही मैंने Sarfaraz Khan को लेकर वीडियो बनाया था और कहा था कि उनको मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है। वो एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कभी भी टेस्ट मैचों की अगर बात करें तो कहीं से भी मैच को बदल सकते हैं, क्योंकि वो ऐसा खिलाड़ी है जिसका एवरेज virat kohli, Sachin Tendulkar सबसे आगे है, जो डॉन ब्रैडमैन के बाद दूसरे नंबर पर आता है, उस खिलाड़ी को आप मौका नहीं दे रहे थे। और अब देखिए, जब इंग्लैंड ए के खिलाफ आपने इंडिया ए से इस बच्चे को मौका दिया तो ये छा गया। छियानवे रन की ऐसी पारी खेली है जिसको देखने के बाद हर कोई कह रहा है कि अरे यार ये सरफराज कहां था, तो कहां नहीं था, ये था तो यहीं पे, लेकिन मौके नहीं मिल रहे थे। ये एक ऐसा खिलाड़ी है जो टेस्ट का वास्तव में बना हुआ खिलाड़ी है, ऐसा खिलाड़ी जिसकी तुलना आप चेतेश्वर पुजारा से कर सकते हैं, जिसकी तुलना आप अजिंक्य रहाणे से कर सकते हैं, जो वास्तव में टेस्ट के लिए बने हुए हैं। लेकिन इन खिलाड़ियों को मौके नहीं मिलते हैं और जब मौका मिलता है, आपने देखा कि टेस्ट ए में, cricket ए में इंडिया ए की तरफ से जब Sarfaraz Khan को मौका मिला तो छियानवे रन की ऐसी ताबड़तोड़ पारी खेली 110 गेंदों में कि हर कोई हक्का बक्का रह गया और भारतीय टीम 400 से ज्यादा स्कोर कर पाई तो उसके पीछे Sarfaraz Khan थे। तो अब बताइए, अब आप क्या कहेंगे? कई लोग जब मैं Sarfaraz Khan पे वीडियो बनाता हूं तो कहते हैं कि आप हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, आप केवल मुस्लिम खिलाड़ियों की बात करते हैं, लेकिन वो अच्छा खेलते हैं इसलिए मैं बात करता हूं। मैं मोहम्मद शमी की बात करता हूं क्योंकि वो अच्छे गेंदबाज हैं। मैं सरफराज की बात करता हूं क्योंकि मुझे मालूम है कि वो ऐसा बल्लेबाज है जो टेस्ट के लिए ही बना हुआ है। उसको आप टेस्ट में मौका नहीं देंगे तो कब मौका देंगे? वो टेस्ट का खिलाड़ी है, उसको मौका दिया जाना चाहिए था और उन्होंने खुद को प्रूफ कर दिया है। इंग्लैंड इंग्लैंड लायंस के खिलाफ जो पारी उन्होंने खेली है उसके बाद से अब ये साफ हो गया है कि इंडियन टेस्ट टीम में उनके लिए जगह मिलनी चाहिए। जिस तरीके से आपने देखा दक्षिण अफ्रीका दौरे पर भारतीय टीम गई हुई थी, वहां बल्लेबाज नहीं चले, virat kohli, केएल राहुल को छोड़ दे कोई बल्लेबाज चला नहीं। तो ऐसे में आपको एक नए बल्लेबाज की जरूरत है और उस जगह को Sarfaraz Khan भर सकते हैं। इस चीज को समझना होगा, Sarfaraz Khan को मौका देना होगा क्योंकि ये वो खिलाड़ी है जो वास्तव में टेस्ट के लिए बना हुआ है। कई लोग ipl का से तुलना करने लगते हैं और कहते हैं कि यार ये खिलाड़ी तो ipl में नहीं खेलता। अरे भैया, वो ये टी ट्वेंटी का खिलाड़ी नहीं है, ये टेस्ट का खिलाड़ी है। आप मौका तो दीजिए। देखिए आपने मौका दिया इंडिया ए की तरफ से तो कितना शानदार ये खिलाड़ी खेला है। लेकिन इंडिया ए तो ठीक है, लेकिन Indian team में मौका कब देंगे? क्योंकि ये खिलाड़ी आज से नहीं, सालों पहले से, पिछले दो तीन साल से ये घरेलू में, रणजी में इंडिया ए की तरफ से इतने रन बना रहा है कि ये खिलाड़ी बार बार दरवाजा खटखटा रहा है कि भैया अब मुझे मौका दो, अब मुझे मौका दो। लेकिन क्यों इनके साथ नाइंसाफी हो रही है? और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, तमाम दिग्गज कह चुके हैं, सुनील गावस्कर कह चुके हैं कि यार इतना खिलाड़ी ये रन बनाता है रणजी में, इनको तो छोड़ देना चाहिए रणजी, क्योंकि आप मौका नहीं देते हैं। और अब इसने इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय ए टीम की तरफ से ही ये अपना प्रदर्शन छियानवे रन का शानदार स्कोर बना के ये साबित कर दिया है कि अब इस खिलाड़ी को मौका जरूर मिलना चाहिए।